तो अभी आर्टिकल देखें, बिल्कुल रेडी है और किसी भी एआई डिटेक्शन टूल में भी देखें तो इसका रिजल्ट बहुत ही कमाल है, 100% ह्यूमन आ रहा है। प्लेजरिज्म देख लें, एआई डिटेक्शन देख लें, सारे रिजल्ट्स इसके बिल्कुल जबरदस्त आ रहे हैं। और ये कंटेंट हमने कंप्लीटली एआई को यूज करते हुए लिखा है। तो इस तरह का आर्टिकल आप किस तरह से लिख सकते हैं, अपने ब्लॉग के लिए कंटेंट कैसे लिख सकते हैं एआई को यूज करते हुए, कुछ एआई टूल्स का हम इस्तेमाल करेंगे इस वीडियो में और मैं आपको बताऊंगा कैसे आप blog content लिख सकते हैं। तो ये वीडियो फुल ऑफ वैल्यू होने वाली है, तो इसको आपने पूरा देखना है ताकि आप कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना करें, क्योंकि हर पॉइंट में मैं आपके साथ बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं कि कैसे आप एआई को यूटिलाइज कर सकते हैं अगर आप ब्लॉगिंग करते हैं और अपना कंटेंट एआई को यूज करते हुए कैसे लिखेंगे और सेफ तरीके से, ताकि गूगल उसको इंडेक्स करे, रैंक करे और आप उससे रेवेन्यू जनरेट करें। तो जैसा कि हमें पता है कि रिसेंटली गूगल ने बहुत सारी अपडेट्स की जिसमें एआई को उसने पनिश किया और जो भी लोग एआई कंटेंट को कॉपी पेस्ट कर रहे थे उनकी साइट्स जो है वो डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं कंप्लीटली। तो इस एआई के दौर में आप एआई से कैसे फायदा उठा सकते हैं और अपने ब्लॉग के लिए कंटेंट एआई को यूज करके लिख सकते हैं, लेकिन इस तरीके से कि गूगल उसको पसंद करे, उसको रैंक करे। क्या क्या फैक्टर्स होते हैं जो आपको देखने हैं ताकि आपका कंटेंट भी गूगल में अच्छा परफॉर्म करे। तो इस वीडियो में हम सैंपल एक आर्टिकल लिख के भी देखेंगे। मैं आपको कंप्लीटली बताऊंगा कैसे मैं दो तीन एआई टूल्स को यूज करके ये कंटेंट लिखता हूं। मिनिमम एफर्ट लगेगी हमारी अपनी और सारा काम हमें एआई करके देगा। तो आर्टिकल लिखने के लिए हम इस प्रॉम्प्ट को यूज करेंगे क्योंकि हमें एआई को यूज करने वाले हैं आर्टिकल लिखने के लिए। तो यहाँ पे ये प्रॉम्प्ट इसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन है जो कि एआई को बताएगा कि हमें किस टाइप का कंटेंट चाहिए, एसईओ फ्रेंडली चाहिए, हाई क्वालिटी चाहिए, और AI as an SEO writer हमारे लिए काम करेगा स्ट्रेटजिस्ट के तौर पे, ताकि वो सारे जो रैंकिंग फैक्टर्स होते हैं उनको दिमाग में रखते हुए एआई हमारे लिए कंटेंट लिखे। वैसे एआई का तो दिमाग नहीं होता, चलो जो भी उसकी खोपड़ी या लाइब्रेरी होती है उसमें हम ये सारी इंफॉर्मेशन पहले फीड करेंगे। ये जैसे ही हम प्रॉम्प्ट देंगे तो उसे सब कुछ पता चल जाएगा और रेडी होएगा हमारा कंटेंट लिखने के लिए। फिर हमें उससे टॉपिक बताना है और वो हमारे लिए बेस्ट कंटेंट प्रोड्यूस करेगा। यहाँ पे इस प्रॉम्प्ट को आप कॉपी कर सकते हैं। अब ये प्रॉम्प्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और भी बहुत सारे प्रॉम्प्ट्स और ये जो रिसोर्स शीट है इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। आप जाके साइन अप करें, आपको ईमेल पे ये शीट मिल जाएगी। इसमें बहुत सारे प्रॉम्प्ट्स और भी हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो ये है AI blog post generator, जिसको आप ओपन करेंगे तो ये आपको दिखेगा। अब ये येलो हाईलाइट में जो है ये इंस्ट्रक्शंस है और नीचे ये आपका प्रॉम्प्ट है। इसको कंप्लीटली आपने कॉपी करना है। चैट बोट्स में काम करेगा, जैसे क्लाउड एआई है, इसको आप यूज कर सकते हैं। मैं इसको यूज करने वाला हूं। उसके बाद चैट जीपीटी में भी आप इसको यूज कर सकते हैं। हम इन सारे टूल्स को यूज करके आज हेल्प लेने वाले हैं इन सारे टूल्स की और हम एक बेस्ट कंटेंट जो है वो जनरेट करेंगे। तो मैं क्लाउड एआई में आता हूँ, यहाँ पे आके मैं उस प्रॉम्प्ट को पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे हम एंटर करेंगे। अब इस प्रॉम्प्ट में सब कुछ बताया गया कि किस टाइप का हमें कंटेंट चाहिए और क्या क्या उसमें चीज़ें मद्देनज़र रखनी है। तो यहाँ पे अब ये मुझसे पूछ रहा है, अंडरस्टैंड, कंप्लीटली वो अंडरस्टैंड कर चुका है। जो डेढ़ घंटा हम लगाते हैं एआई को समझाने में कि भाई ह्यूमनाइज टाइप का होना चाहिए और ये टोन होनी चाहिए और एसईओ फ्रेंडली हो, गूगल उसको पसंद करे, ऐसा कंटेंट मुझे लिख के दो। तो ये चार घंटे जो हमने प्रॉम्प्ट देना है, हम सीधा उसको ये प्रॉम्प्ट देंगे और सारा कुछ वो ऑटोमेटिकली समझ जाएगा, फिर सीधा आगे आपने स्टार्ट कर लेना। तो वो बोल रहा है कि मैं ये सारी चीजें आपको जनरेट करके दूंगा, व्हाट कीवर्ड और topic would you like me to focus on. तो अब सीधा वो हमसे कीवर्ड मांग रहा है कि भाई किस कीवर्ड के ऊपर कंटेंट लिखना है मुझे बताओ ताकि मैं कंटेंट लिखूं। तो मैं यहाँ पे अपना टॉपिक पेस्ट कर देता हूँ जिसके ऊपर मैं कंटेंट लिखना चाहता हूँ, बेस्ट कल्चरल फेस्टिवल्स। इसके ऊपर एक हम गाइड लिखते हैं, मतलब ये एक इन्फॉर्मेशनल टाइप कीवर्ड है। हम ट्रांजेक्शनल के ऊपर और एफिलिएट के ऊपर भी बात करेंगे आने वाली कुछ वीडियोस के अंदर, क्योंकि उसमें थोड़ी सी चीजें डिफरेंट होती हैं। बहरहाल आप इस मेथड को भी यूज करके किसी भी टाइप का आर्टिकल लिख सकते हैं, आपको कोई मसला नहीं होगा अगर इस प्रोसेस को आप फॉलो करते हैं। मैं यहाँ पे अपना टॉपिक जो है एंटर करता हूँ और ये कंटेंट क्रिएट करना स्टार्ट कर देगा। अब यहाँ पे देखें तो एक पूरी की पूरी आउटलाइन उसने हमारे लिए जनरेट कर दिया है। यहाँ पे इंट्रोडक्शन है, उसके बाद एच वन है जो हमारा मेन टाइटल होगा और वो भी SEO-optimized तरीके से उसने लिखा है, इंट्रोडक्शन है, उसके बाद एच टू हेडिंग्स है, उसके नीचे जो सब हेडिंग्स आएंगी वो भी लिखी हुई हैं, उसके बाद ये एच टू है, फिर उसकी सब हेडिंग्स हैं, फिर नीचे हेडिंग है, फिर उसकी सब हेडिंग्स हैं। तो ये पूरा एक आर्टिकल स्ट्रक्चर उसने हमारे लिए लिख दिया है, कंक्लूजन भी मौजूद है। उसके बाद सेमेंटिक कीवर्ड्स उसने 50 हमें दिए हैं कि ये कीवर्ड्स हमें अगर आर्टिकल में यूज करते हैं तो बेस्ट टर्म्स के ऊपर हमारा आर्टिकल ये रैंक करेगा गूगल के अंदर। ये पूरी आउटलाइन तैयार हो चुकी है। अब कंटेंट भी इसमें हमें लिखना होगा। अब ज़ाहिर है एक कीवर्ड देने से वो आपको पूरा आर्टिकल तो नहीं लिख के देगा, और लिख के देगा भी तो उसका कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि वो एक कचरा ही होगा अगर आप उसको सीधा पकड़ के डाल देते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर, क्योंकि एआई के अंदर बहुत सारे फैक्टर्स जो है वो कंसिडर नहीं किए जाते। जब वो आपको कंटेंट देता है वो सिंपल रैंडम इन्फॉर्मेशन उठा के आपको दे देता है। अगर वही आप यूज करते हैं तो आपका आर्टिकल रैंक नहीं करने वाला। वो क्या क्या फैक्टर्स है मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, कैसे आप इसको ह्यूमनाइज कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अब ये आर्टिकल का जो ड्राफ्ट हमारा रेडी हुआ है इसको मैं सीधा यहाँ से कॉपी करूंगा और इसको मैं एक सेपरेट डॉक के अंदर लेके जाता हूँ। गूगल डॉक्स में आता है, यहाँ पे मैं इसको पेस्ट करता हूँ। ये हमारी सबसे पहले एसईओ हेडिंग है जिसको मैं यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे टाइटल दे देता हूँ। इस एक्स्ट्रा को डिलीट कर देते हैं, ये हमारा टाइटल है। उसके बाद ये मेटा डिस्क्रिप्शन भी उसने लिख दिया यहाँ पे, और ये है इंट्रोडक्शन। यहाँ से ये स्टार्ट हो रहा है, इसको बंद करते हैं और उसके बाद इसको मैं पैराग्राफ्स में डिवाइड कर देता हूँ। ये इंट्रो हमारा रेडी है। उसके बाद ये है, इसका पहले हम ड्राफ्ट रेडी करेंगे, पूरा कंटेंट हम यहाँ पे जनरेट करेंगे। उसके बाद हम इसको देखते हैं कि क्या क्या फैक्टर्स हमें इसमें ऐड करने हैं ताकि गूगल इसको पसंद करे। उसके बाद ह्यूमनाइजेशन का क्या चक्कर होगा, एआई डिटेक्शन वगैरह कैसे होगी, सारा कुछ फिक्स हम करेंगे। अब ये जो पैराग्राफ्स हैं इनमें हमें कंटेंट जनरेट करना है, ये हेडिंग और ये उसके नीचे जो सब हेडिंग्स हैं इनके अंदर भी हमें कंटेंट चाहिए ताकि हमारा आर्टिकल रेडी हो जाए। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ, सेम क्लाउड एआई को भी यूज़ कर सकते हैं या फिर चैट जीपीटी या जैस्पर वगैरह को भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे जैस्पर यहाँ पे मौजूद है, मैं क्रिएट कंटेंट पे क्लिक करता हूँ। जैस्पर के अंदर आप यहाँ पे क्रिएट पे आते हैं ना, तो ब्लॉग पोस्ट का जो टेम्पलेट है वो आप चूज करेंगे। यहाँ पे टाइटल वो आपसे बोल रहा है तो आप अपना एच टू दे सकते हैं, यानी हम एक ब्लॉग का सेक्शन लिखने वाले हैं। तो मैं इसको यहाँ पे एंटर कर देता हूँ, यानी ये जो हमारा टाइटल है। उसके बाद ये सारी आउटलाइन को यहाँ पे कॉपी करते हैं, नेक्स्ट पे जाते हैं। ऑडियंस के अंदर आप देख सकते हैं ट्रैवल एंथुसियास्ट, कल्चरल एक्सप्लोरर्स, इसको मैं देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। आउटलाइन में मैं अपने ये सारे सब हेडिंग्स डाल देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, ऐड मोर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करते हैं। कस्टम इन्फॉर्मेशन या कीवर्ड वगैरह भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ऐड मोर पे क्लिक करता हूँ, कीवर्ड्स पे क्लिक करते हैं और जो क्लाउड एआई ने हमारे लिए कुछ सेमेंटिक कीवर्ड्स यहाँ पे दिए थे इनको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ। कुछ कीवर्ड्स मैं यहाँ पे जैस्पर में डाल देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। ऐड मोर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करके आप कोई और चीज़ भी यहाँ पे दे सकते हैं, कोई रेफरेंस दे सकते हैं, कोई एक्सपर्ट कोड दे सकते हैं, केस स्टडी वगैरह। हम जनरेट नाउ पे क्लिक करते हैं और ये इस हिस्से का कंटेंट जनरेट करना शुरू कर देगा। यहाँ पे देखें तो ये कंटेंट जनरेट कर रहा है। अब ये जाहिर है सारा एआई कंटेंट है। एक तो ये तरीका है कि आप कर सकते हैं, एआई टूल्स को भी यूज कर सकते हैं, जैसे जैस्पर है, मैंने इसको किया। अब नेक्स्ट सेक्शन जो है वो हम क्लाउड एआई से, फिर नेक्स्ट सेक्शन चैट जीपीटी से मैं आपको बताता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि कौन सा टूल बेस्ट परफॉर्म करता है और आप किसी भी टूल को यूज करके ये काम कर सकते हैं। अब जैसे ये सेकंड सेक्शन है तो मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे क्लाउड को ही देंगे और एंटर करते हैं तो ये अब इसके ऊपर कंटेंट लिखना स्टार्ट करेगा। इसी तरह चैट जीपीटी में मैं एक डालता हूँ सेक्शन और इसका रिजल्ट देखते हैं कैसा हमें मिलता है। यहाँ पे देखें फर्स्ट हेडिंग को ये कवर कर रहा है, उसके बाद इसके नीचे जो सब हेडिंग्स थी उनको भी ये कवर कर रहा है। तो क्लाउड एआई ने जो हमें सेकंड पार्ट दिया था यहाँ पे, तो इस सेकंड वाले को मैंने यहाँ पे कॉपी किया, चैट जीपीटी में डाला और यहाँ पे इस सेकंड का कंटेंट भी उसने हमारे लिए और सब हेडिंग्स भी जनरेट कर दी हैं। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और अपने फाइनल ड्राफ्ट के अंदर यहाँ पे टॉप में इसको ऐड कर देते हैं। तो अब दो सेक्शन यहाँ पे देखें ब्लॉग पोस्ट के हमारे यहाँ पे जनरेट हो चुके हैं। ये एच टू है, फिर उसके आगे नीचे एच थ्री हेडिंग्स भी यहाँ पे मौजूद हैं। तो मैं इनको अरेंज कर लेता हूँ। फर्स्ट को मैं यहाँ पे एच टू कर देता हूँ और इन सेकंड वाली हेडिंग्स को मैं एच थ्री करता जाता हूँ सारी को। तो यहाँ पे देखें तो इतना कंटेंट हमारे लिए रेडी है जो कि हमने एआई को यूज करते हुए लिखा है। यहाँ पे देखें इंट्रोडक्शन है, मेटा डिस्क्रिप्शन है, हमारा टाइटल, उसके बाद नीचे एच टू हेडिंग है, फिर उसके नीचे एच थ्री हेडिंग्स हैं जो कि डिफरेंट कल्चरल फेस्टिवल्स हैं उनको कवर कर रही है। उसके बाद ये सब हेडिंग है, फिर ये सब हेडिंग है उसकी, फिर देन अगेन ये एच टू हेडिंग है, फिर ये H three, H three, H three. तो इस तरह से हमारा कंटेंट इतना जो है वो रेडी हो चुका है। अब आते हैं हम कुछ फैक्टर्स के ऊपर बात करते हैं कि क्या इसमें हमें इंक्लूड करना है इसको ह्यूमनाइज करने के लिए ताकि गूगल पसंद करे। जनरेशन का प्रोसेस मैंने आपको बता दिया, चैट जीपीटी, क्लाउड एआई या जैस्पर को यूज करके आप कंटेंट जनरेट कर सकते हैं और इस प्रॉम्प्ट को यूज करते हुए आप कंप्लीट अपनी आउटलाइन जनरेट कर सकते हैं या पूरा आपको आइडिया दे देगा। बाकी मजीद यहाँ पे जो प्रॉम्प्ट्स हैं जैसे नीश फाइंडर, यहाँ पे आप अपनी नीश भी फाइंड कर सकते हैं अगर आप न्यू वेबसाइट स्टार्ट कर रहे हैं। उसके बाद अफिलिएट कंटेंट प्लानर आपको मिल जाएगा जिससे आप मुख्तलिफ ट्रांजैक्शनल और अफिलिएट कीवर्ड्स को फाइंड कर सकते हैं। क्लस्टरिंग वगैरह आप कर सकते हैं, कंटेंट क्लस्टर्स वगैरह ब्लॉग पोस्ट जनरेशन के लिए यहाँ पे मौजूद है। उसके बाद SEO audit, AI guest post finder और उसके बाद यूट्यूब ऑटोमेशन वगैरह के ऊपर आप काम करते हैं तो भी यहाँ पे काफी सारे प्रॉम्प्ट्स मौजूद हैं, तो इनको आप ले सकते हैं। नीचे लिंक मैंने दिया हुआ है, टॉप कमेंट में भी आपको मिल जाएगा। आप जाके अपनी ईमेल एंटर करें, आपको ईमेल पे ये शीट मिल जाएगी। सबसे पहले तो ये जो एआई कंटेंट है इसको यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ। कुछ फ्री एआई डिटेक्शन टूल्स को मैं यहाँ से ओपन करता हूँ जो जीपीटी को डिटेक्ट करते हैं। यहाँ पे आप देखें मैं कंटेंट अपना पेस्ट करता हूँ, स्कैन पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देखें ये बता रहा है AI content detected, that means कि ये कंप्लीटली एआई है जो हमने अभी लिखा है। अच्छा मैं यहाँ पे ओरिजिनलिटी में भी चेक कर लेता हूँ इसका प्लेजरिज्म और उसके बाद एआई डिटेक्शन वगैरह हम यहाँ पे भी देख लेते हैं। तो मैं इसको स्कैन करता हूँ और देखते हैं ये हमें क्या रिजल्ट देता है। ऑफकोर्स ये भी खुद भी एआई है, एआई से हम पूछ रहे हैं कि भाई एआई कंटेंट है या नहीं, तो मतलब ये हमारी हेल्प करता है कंटेंट को देख के एनालाइज करके इसमें रोबोटिक टोन है या ह्यूमन लाइक ये लग रहा है कंटेंट या नहीं। तो देखते हैं, फिर इसको मैं बताता हूँ फिक्स कैसे करना है। यहाँ पे देखें 100% कॉन्फिडेंस है, वो कह रहा है कि भाई ये एआई कंटेंट है। तो अब ड्राफ्ट हमारे कंटेंट का रेडी है यहाँ पे। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, अब देखें गूगल चाहता है कि हम ईट फॉर्मूला को फॉलो करें। अब ईट क्या है, EAT stands for expertise, experience, authoritativeness and trustworthiness. और इस चीज के बारे में गूगल ने ही अपनी अपडेट में बताया। यहाँ पे इस आर्टिकल को अगर आप देखें और latest update to the quality rater guidelines EAT. अब ईट ये क्या है, यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है एक्सपर्टीज, अथॉरिटेटिवनेस एंड ट्रस्टवर्दीनेस। एक एक के ऊपर बात करते हैं ताकि आपको ये सारी चीजें समझ में आ जाएं। सबसे पहली बात जो गूगल ने किया वो है एक्सपर्टीज एंड एक्सपीरियंस, यानी आपका जो भी आर्टिकल है ना उसके अंदर एक्सपर्टीज शो होनी चाहिए कि जिस चीज के बारे में आप बात कर रहे हैं उसमें आप एक्सपर्ट बंदे हैं। वो नहीं चाहता कि सिर्फ छापा छापी की जाए, जो बंदा कंटेंट लिख रहा है या जो बंदा कंटेंट प्रोवाइड कर रहा है देखने वाले को, वो खुद उसमें एक्सपर्ट होना चाहिए और उसका एक्सपीरियंस उस आर्टिकल के अंदर दिखना चाहिए। यानी पर्सनल एक्सपीरियंस जब तक नहीं आएगा, एक्सपर्टीज शो नहीं होगी गूगल को किसी आर्टिकल के अंदर, तो वो कभी भी रैंक नहीं करेगा। जिसकी एग्जांपल लेता है, यहाँ डब्ल्यू पी बिगिनर्स का एक आर्टिकल है, मैंने बड़ी साइट का खोला ताकि आपको बताऊं क्योंकि उसमें ये सारी चीजें उन्होंने फॉलो की होती हैं। तो यहाँ पे देखें अब ये आर्टिकल, और यहाँ पे देखें तो एक उन्होंने लाइन लिखी है, we have tested, how we tested and reviewed the best e commerce solutions, यानी ई कॉमर्स सॉल्यूशंस के ऊपर ये एक आर्टिकल उन्होंने लिखा है और यहाँ पे उन्होंने बताया कि how we tested. तो बात कर रहे हैं कि हमने टेस्ट किया है, इसका मतलब है कि एक्सपर्टीज शो हो रही है, यानी बंदे ने खुद जो है वो टेस्ट किया है। अब इससे गूगल को क्या सिग्नल जाता है कि इन्होंने खुद टेस्ट किए हुए हैं और ये इसमें एक्सपर्ट हैं, यानी इसमें एक्सपर्टीज भी शो हो चुकी है और इस लाइन को देखते हुए एक्सपीरियंस भी शो हो रहा है। एक्सपीरियंस तो वैसे भी ये बहुत बड़ी साइट है और इनका ज़ाहिर है इसी चीज़ों में एक्सपर्टीज है, जैसे वर्डप्रेस है और ई कॉमर्स सॉल्यूशंस, तो यहाँ से एक्सपर्टीज और एक्सपीरियंस जाहिर होता है। और यहाँ पे पहली हेडिंग में उन्होंने बता दिया कि भाई ये जो ई कॉमर्स सॉल्यूशंस हम यहाँ पे इस ब्लॉग पोस्ट में दे रहे हैं वो हमने खुद टेस्ट किए हैं, how we tested and reviewed the best e commerce solutions. अब इससे गूगल को सिग्नल जाएगा कि ईट की जो पहली शर्त है वो तो इन्होंने पूरी कर दी है, एक्सपर्टीज एंड एक्सपीरियंस। एक्सपर्टीज वैसे भी इनकी ब्लॉग अथॉरिटी से भी शो हो रही है कि ब्लॉग बहुत पुराना है और इस नीश के अंदर बहुत ही एक्सपर्ट है और हर चीज़ इन्होंने इस नीश की कवर की हुई है, जैसे WordPress, blogging, S E O, e commerce, ये सारी चीज़ें ये कवर करते हैं। तो इसलिए यहाँ से एक्सपीरियंस शो होता है और जो उन्होंने यहाँ पे बताया वी टेस्टेड, तो इससे उनकी एक्सपर्टीज शो हो रही है। तो ये चीज़ आपने अपने आर्टिकल में डालनी है जो कि एआई आपको डाल के नहीं देगा भाई। अगर आप एआई को यूज़ करते हुए कंटेंट लिखते हैं और सीधा छाप देते हैं अपने वेबसाइट के ऊपर, तो उसमें एक्सपर्टीज नहीं है, उसमें एक्सपीरियंस नहीं है, तो कहाँ से रैंक करेगा। पहले जो स्टेप है उसके ऊपर ही आप अटक जाते हैं। तो ये चीज़ें आपने अपने ब्लॉग कंटेंट के अंदर डालनी है, वो चाहे मैनुअली डालें, एआई नहीं डाल रहा तो आप मैनुअली डालेंगे या प्रॉम्प्ट डाल के एआई से डलवाएं, जो भी करना है आपने, ये चीज़ें उसके अंदर होनी चाहिए। ये ईट का फॉर्मूला है और बाकी जो कुछ फैक्टर्स मैं आपको बताऊंगा वो हैं, तो फिर ये मैटर नहीं करता कि वो कंटेंट एआई से जनरेट किया हुआ है या नॉर्मली लिखा हुआ है। इसी तरह आर्टिकल के अंदर एक्सपीरियंस दिखाने की एक और एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे एक ब्लॉग है जो कि एक आर्टिकल है the six best carry on travel backpacks of 2024। तो यहाँ पे एक तो लेटेस्ट उन्होंने 2024 लिखा है, तो इससे भी शो होता है कि भाई ये अप टू डेट कंटेंट है, अपडेटेड कंटेंट है, ये कोई पुराना क्रैपी सा कंटेंट नहीं है, ये भी है। उसके बाद नीचे आते हैं तो और एक्सपर्ट हैव टेस्टेड, यहाँ पे पहले लाइन फिर उसने लिख दी कि हमारे एक्सपर्ट्स ने टेस्ट किया है और ये हम आपको बता रहे हैं कि कौन से बेस्ट ऐसे बैकपैक्स हैं जो आप ट्रैवल के लिए कैरी कर सकते हैं। तो यहाँ पे फिर उन्होंने अपना एक्सपीरियंस बताया और अपनी एक्सपर्टीज शो की है इस आर्टिकल के टॉप में ही। यहाँ पे देखें तो एडिटर्स नोट यहाँ पे मौजूद है, we have updated our travel backpack review on October, और यहाँ पे उन्होंने इंक्लूड किया including hands on testing of the latest version. तो यहाँ पे एक्सपर्टीज और एक्सपीरियंस वो शो करें। उसके बाद टेबल बना हुआ है, उसके बाद यहाँ पे पूरा आप आर्टिकल देखेंगे तो ये फैक्टर्स आपको यहाँ पे नजर आएंगे। अब ये जो आर्टिकल के अंदर चीजें हैं, जैसे यहाँ पे बैकपैक की इमेज भी उन्होंने शामिल किया है, उसके बाद एक्सपर्ट्स ने टेस्ट किया है, ये सब क्या चीजें शो करती हैं अथॉरिटेटिवनेस के, इस नीश के अंदर इनकी अथॉरिटी कितनी है। और यहाँ पे ये देखें तो ओवरऑल ये नीश भी यही है, outdoor gear lab dot com, ये नीश भी इनकी है, ये अथॉरिटेटिवनेस शो करती है, ट्रस्टवर्दीनेस के इनके ऊपर हम ट्रस्ट कर सकते हैं, इनकी अथॉरिटी भी ज़्यादा है। इस नीश के अंदर इन्होंने बहुत सारा कंटेंट कवर किया हुआ है जो कि शो करता है अथॉरिटेटिवनेस और ट्रस्टवर्दीनेस, यानी इनके ऊपर ट्रस्ट किया जा सकता है। अब मैं अगर अपनी देखूँ तो मैं वाकई इनका ये ब्लॉग पोस्ट देख के मुझे इन पे ट्रस्ट आ रहा है कि भाई मैं अगर यहाँ से बाय करता हूँ तो मुझे ये कोई गलत चीज़ बाय नहीं करवाएंगे, और एक ट्रस्ट वर्दीनेस शो हो रही है इस आर्टिकल से। तो ये चीज़ें मैटर करती हैं। ये है ईट जो फॉर्मूला गूगल ने दिया है, इसको आपने फॉलो करना है अपने आर्टिकल के अंदर, तभी आपका आर्टिकल रैंक करेगा। नेक्स्ट है इमेजेस, वीडियोस एंड इन्फोग्राफिक्स, ये आपने यूज करने हैं अपने आर्टिकल के अंदर। अब जैसे टॉप में यहाँ पे इमेजेस दिए हुए हैं और यही ऑलमोस्ट प्रोडक्ट्स ये यहाँ पे रिव्यू कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे देखें तो इनकी इमेजेस यूज की हुई हैं उन्होंने, जो कि गूगल को एक और अच्छा सिग्नल देती हैं कि ये खुद इन्होंने यूज़ किया है। हैंड्स ऑन जो एक्सपीरियंस है वो आप ये दे रहे हैं अपने आर्टिकल के अंदर। यहाँ पे नीचे आए तो ये उसकी इमेजेस आपको मिल जाती हैं। उसके बाद यहाँ पे ओवरऑल स्कोर इन्होंने दिया हुआ है। खुद बैग्स जो है वो, यानी बैग्स के ऊपर ये डिस्कशन कर रहे हैं, बैकपैक के ऊपर, तो ये खुद ये बंदा यूज़ कर रहा है और यहाँ पे उसकी इमेजेस यहाँ पे दी हुई है। नीचे देखें तो यहाँ पे एक वीडियो मौजूद है जिसके अंदर हैंड्स ऑन रिव्यू दे रहा है कि ये बैग कैसे काम करता है। जिस बैग को यहाँ पे उन्होंने रिव्यू किया हुआ है ना, उसी बैग को ये बंदा यूज़ कर रहा है और पूरी वीडियो यहाँ पे दी हुई डेमोन्स्ट्रेशन कि कैसे ये बैग काम करता है। यहाँ पे देखें तो ये चीज़ शो करती है ट्रस्टवर्दीनेस और इनकी एक्सपर्टीज, एक्सपीरियंस ये चीज़ शो कर रही है, इसीलिए ये ईट फॉर्मूला को मैच कर रही है इनका आर्टिकल, इसीलिए ये टॉप में रैंक कर रहा है। इमेजेस, वीडियोस, इन्फोग्राफिक्स, ये चीज़ें आप यूज़ करते हैं तो ये और गूगल को एक सिग्नल देती हैं कि भाई ये वाकई एक्सपीरियंस शो कर रहे हैं, एक्सपर्टीज शो कर रहे हैं और ये वेबसाइट अथॉरिटी रखती है इस नीश के अंदर, ये जो आर्टिकल इन्होंने लिखा है और ट्रस्ट वर्दी है। उसके बाद इंटरनल लिंकिंग मैटर करती है, जो कि हम आर्टिकल जब पब्लिश करते हैं वर्डप्रेस में तो इंटरनली हम अपने डिफरेंट आर्टिकल्स को अपनी वेबसाइट के दूसरे आर्टिकल्स को लिंक करते हैं आपस में, जहाँ पे अपॉर्चुनिटी बनती है। इंटरनल लिंकिंग के ऊपर मैं फिर किसी दिन बात करूंगा और उसके अंदर मैं प्रैक्टिकली आपको बताऊंगा कैसे आप इंटरनल लिंकिंग को यूज कर सकते हैं। बहरहाल यही एक फैक्टर है, ये भी एक फैक्टर है, गूगल को सिग्नल देता है कि भाई आपका आर्टिकल इस काबिल है कि उसको टॉप में जगह दी जाए। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, जैसे ही आपका ड्राफ्ट रेडी हो जाए, हम आगे बात करते हैं कि आगे आपने क्या करना है। जैसे ही आपका ड्राफ्ट रेडी होता है तो आपने सबसे पहले शुरू से उसे गो थ्रू करना है, पूरे आर्टिकल को आपने पढ़ना है। यानी जैसे ही पढ़ेंगे तो जो उसमें रोबोटिक साउंड्स होंगी या जो ऐसी टर्म्स वो यूज करेगा जो कि क्रिटिकल हैं और रोबोटिक लग रही हैं, तो उनको आपने रिमूव करना है और उसमें ह्यूमन टच आपने ऐड करना है। और जो चीजें अभी तक मैंने ये चार घंटे लगा के आपको बताई हैं, ईट वाला फॉर्मूला, और ये अगर आप मैनुअली भी करते हैं ना तो बिलीव मी आपका आर्टिकल ह्यूमनाइज ऑटोमेटिकली हो जाएगा, आपको किसी टूल को यूज करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप ये चीजें खुद ही फॉलो करते हैं, यहाँ पे आर्टिकल को रीड करते हैं और वो जो चीजें मैंने आपको बताई हैं कि आई के सेंटेंसेज होने चाहिए, यानी जो आर्टिकल मैंने आपको बताया वो क्या कह रहे हैं, वी टेस्टेड, आई टेस्टेड, तो ये आई वाले जो जुमले हैं ना, ये दिखाते हैं गूगल को कि भाई ये अपनी बात कर रहे हैं और फर्स्ट पर्सन एक्सपीरियंस दे रहे हैं, जो कि अब गूगल बेस्ट समझता है कि भाई ये बंदा अपनी बात कर रहा है कि मैंने ये किया, मैंने ये देखा। इस टाइप के सेंटेंसेस जो है वो चैट जीपीटी आपको नहीं यूज करके देगा, वो नॉर्मल रैंडम इन्फॉर्मेशन पकड़ेगा और आपको दे देगा। तो आपने वो खुद ऐड करना होता है, वो आप ऐड करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका कंटेंट ह्यूमनाइज हो जाएगा और गूगल फ्रेंडली हो जाएगा। चलो अब एक टूल को यूज करते हैं जो कि हमारे कंटेंट को ह्यूमनाइज करने में हमारी मदद करेगा। यहाँ पे देखें तो मैं हूँ स्टेल्थ राइटर पे। ये एक बड़ा ही ज़बरदस्त टूल है जो कि एआई डिटेक्शन भी आपको प्रोवाइड करता है। यहाँ पे एआई डिटेक्शन भी आप कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। चलो यहाँ पे एआई डिटेक्शन भी चेक करते हैं, चेक फॉर एआई। मैंने कुछ कंटेंट अपने ही आर्टिकल में से पेस्ट किया यहाँ पे और देखते हैं क्या आता है। ये लें जी, ये भी बता रहा है कि पूरा का पूरा एआई कंटेंट है। यहाँ पे ह्यूमनाइजर में आते हैं और यहाँ पे दोबारा से हम उसी कंटेंट को पेस्ट करते हैं और उस कंटेंट को मैं ह्यूमनाइज करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसको अरेंज कर देता हूँ। ये दो पैराग्राफ्स हैं, ये उसके बाद हेडिंग है, ये भी हेडिंग है और नीचे ये पैराग्राफ है। तो अब इसको हम ह्यूमनाइज करते हैं। यहाँ पे अब कुछ मॉडल्स दिए हुए हैं, जैसे निंजा 1.0 है, निंजा 2.0 है, उसके बाद गोस्ट 1 है। तो इन सारे मॉडल्स को आप यूज़ कर सकते हैं, यानी जितना ये आगे का आप चूज़ करेंगे उतना एक्सट्रीमली ये रिएक्ट करेगा। तो मैं इसको कर लेता हूँ, ये इसको यूज़ करते हैं, चले इसको करते हैं निंजा 2.0। यहाँ पे ह्यूमनाइज पे क्लिक करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या रिजल्ट मिलते हैं। अब देखें नीचे आते हैं तो यहाँ पे अब दे रहा है 100% ह्यूमन रिटर्न। अब यहाँ पे इस कंटेंट को कॉपी करते हैं। अब सीधा ही आपने जाकर रिप्लेस नहीं कर देना होता, इनको आप टेस्ट कर सकते हैं। यानी जो फैक्टर्स मैंने पहले आपको बताया ना चार घंटे लगा के, वो सारे होने चाहिए। जब आप ये सारा प्रोसेस कर भी लेते हैं तब भी वो चीजें होनी चाहिए, यानी वैल्यू आर्टिकल की नहीं जानी चाहिए। इस ह्यूमनाइज्ड जो इसने कंटेंट किया है इसको भी मैं उसके साथ मैच करता हूँ कि कहीं इसने उसका मीनिंग तो चेंज नहीं कर दिया, यानी जो मीनिंग वो यहाँ पे बताना चाह रहा है या जो चीज को हम डिस्कस कर रहे हैं वो सेम ही रहनी चाहिए। बस ह्यूमनाइज करने से होगा क्या कि वो जो उसमें से रोबोटिक टोन है खत्म करके सिंपल इंग्लिश में उसको थोड़ा ह्यूमन टच देगा, तो इसीलिए वो क्लेम करता है कि अब ये ह्यूमनाइज्ड कंटेंट है। तो यहाँ पे अब हम उससे मैच करते हैं। अब यहाँ पे देखें तो नोटपैड में मैंने उसे पेस्ट किया अब पीछे जो है वो ये कंटेंट है। अच्छा अब यहाँ पे देखें तो इसने थोड़ा, अब ये एआई है, अब एआई के काम चेक करें। Did you know that India Kumbh Mela festival is the largest peaceful gathering on the earth. कोई नॉर्मल बंदे की बात तो लग नहीं रही है, मतलब नॉर्मली अगर इंग्लिश में कोई बंदा यही सेंटेंस कहता है कि इंडिया में एक बड़ा पीसफुल गैदरिंग होता है, तो वो इस तरह नहीं कहता कि भाई इंडिया में एक पीसफुल गैदरिंग होता है जो अर्थ में ना बहुत बड़ा फेस्टिवल है। लोग कहेंगे भाई वर्ल्ड कह दो, अर्थ कहने की जरूरत क्या है। तो ये अर्थ जो इसने कहा है उसके बाद स्टार्ट इसने जो लिया है वो एक रोबोटिक टाइप था। अब यहाँ जबकि हमने इसे ह्यूमनाइज जब किया तो यहाँ पे अब देखें, did you know there is a peaceful gathering in India, the Kumbh Mela festival that brings in over 220 million people. यहाँ पे अब उसने एक सिंपल इंग्लिश यूज किया, सेंटेंस को बदला नहीं है, मीनिंग इसका वही है, बस इसने उसको चेंज करके थोड़ा सिंपल कर दिया और अब ये लग रहा है कि वाकई को बंदा राइट कर रहा होगा। Humanity just love to make an occasion of culture, tradition and community. तो यहाँ पे अब इसने सिंपल लिखा है, ये जो इसने लाइंस लिखी हैं वो काफी रोबोटिक टाइप हैं और लगता भी है पढ़ के भी कि भाई ये कुछ काम यहाँ पे खराब ही लग रहा है। तो यहाँ पे इसको हम रिमूव करते हैं। अब ये जो पैराग्राफ लिया है इसको मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। इसी तरह से मैं सीधा सीधा यहाँ पे जो हमने ह्यूमनाइज किया उसको कॉपी पेस्ट नहीं करूंगा, उसको देखूंगा। अब ये काम जो ह्यूमनाइज करने वाले टूल ने करके दिया, अगर आप ये मैनुअली कर सकते हैं तो टूल को यूज करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने मैनुअली रीड करके उसमें चेंजेस करने हैं तो भी कर सकते हैं। ह्यूमनाइज करें फिर भी उसको देखें ह्यूमनाइज करके। हम चाहते हैं कि उसका मीनिंग जो है वो ज़ाया ना हो, मीनिंग वही रहे, बस उसकी टोन चेंज हो जाए, थोड़ा ईजी टू अंडरस्टैंड हो जाए, सिंपल इंग्लिश हो जाए, ताकि एआई डिटेक्शन भी पास हो जाए और आपका कंटेंट जो है वो वैल्यूएबल बन जाए। यहाँ पे देखें, we are on a journey to the most beautiful cultural festival in the world in 2024। Simple sentence है जो कि अच्छा है, इसको मैं रीड करूंगा और इसी तरह से ये जो नीचे वाला सारा कंटेंट है इसको भी मैं इसके साथ ह्यूमनाइज करता हूँ, फिर एंड में आपको दिखाता हूँ कि उसकी वैल्यू क्या निकली है, देखने में वो कैसा लग रहा है, पढ़ने में कैसा लग रहा है, फिर उसको चेक करके देखेंगे कि हमारा ये जो ह्यूमनाइज हो चुका है कंटेंट या नहीं। तो चलो यहाँ से काफ़ी कंटेंट को मैंने ह्यूमनाइज किया है और अब इसको चेक करके देखते हैं कि भाई हमें क्या रिजल्ट मिलता है। तो यहाँ पे इंट्रो से हम शुरू करते हैं नीचे और यहाँ तक मैंने इसको किया है, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ। अब देखें किसी भी टूल के अंदर देखते हैं, लेट्स से सबसे पहले तो फ्री टूल्स के अंदर ही देखते हैं। एआई कंटेंट डिटेक्टर आप गूगल में लिखेंगे तो यहाँ पे एक दो फ्री आपको मिल जाएंगे, उनमें चेक करते हैं कि क्या रिजल्ट आता है। फिर हम अपने एक प्रीमियम टूल के अंदर भी चेक करते हैं। तो यहाँ पे इसको मैं पेस्ट करता हूँ कंटेंट को। अब जो हमने लिखा है इसको स्कैन करते हैं और दिस इज ह्यूमन टेक्स्ट। अब देखें तो अब जाहिर है जो शुरू में वो इंट्रो में वो टोन दिखा रहे थे जो पहले मैंने आपको पढ़ के बताई और जो ह्यूमन ह्यूमनाइज करने के बाद आई है वो उसमें काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है भाई। यहाँ पे ये सिंपल और इजी इंग्लिश है, वहाँ पे जो है वो कुछ सेंटेंसेस ऐसे हैं जिनको पर हम बता सकते हैं, खुद ही पढ़ के बता सकते हैं कि भाई ये एआई कंटेंट है। तो अब ये फ्री टूल भी बता रहा है कि ये ह्यूमन टेक्स्ट है। उसके बाद मैं यहाँ पे स्टेल्थ के अंदर ही आके अपने एआई डिटेक्टर को भी यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पे लेट से पेस्ट करते हैं, चेक करते हैं एंड अब ये बता रहा है यहाँ पे AI detection results six percent AI generated, यानी ये एक पार्ट उसने बताया कि एआई जनरेटेड है, बाकी ऑलमोस्ट मच मच बेटर। अच्छा, अब ये ओरिजिनलिटी जो कि एक प्रीमियम टूल है, तो इसको भी मैं यहाँ पे कंटेंट को पेस्ट करता हूँ, प्लेजरिज्म और एआई को हम डिटेक्ट करते हैं कैसा आता है। तो यहाँ पे स्कैन पे क्लिक करते हैं, तो ले जी यहाँ पे इसके प्लेजरिज्म और एआई डिटेक्शन टेस्ट जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त आया। हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस के साथ वो कह रहा है कि भाई लाइकली ओरिजिनल, यानी ये एक ओरिजिनल कंटेंट है और यहाँ पे पूरा ग्रीन आ रहा है, दैट मींस के कंटेंट बिल्कुल ज़बरदस्त है, वरना ये टूल काफ़ी स्ट्रिक्ट है और इतना इजीली कंटेंट को पास नहीं करता ये। अब जो फैक्टर्स मैंने आपको बताए थे वो आप इसमें देख सकते हैं। इंटरनल लिंकिंग करें, इमेजेस डालें, इंटरनल लिंकिंग करें, उसके बाद इसकी पूरी सेटिंग करके ऑन पेज करके अगर आप इसे पब्लिश करते हैं तो I am sure ये परफॉर्म करेगा। इस तरह अगर आप वैल्यू एडिशन करके, अब इसको आपने पढ़ना है, पूरे आर्टिकल में कोई ऐसा सेंटेंस नहीं होना चाहिए। ज़ाहिर है एआई से आपने लिखा है तो हर लाइन को आपने रीड करना है, हर लाइन को देखना है, कोई ऐसी चीज़ ना हो जो कि वैल्यू ना रखती हो, ये जो डिजर्व ना करती हो कि भाई यहाँ पे ये लाइन हो, तो आपने उसको काट देना है। और वैल्यूएबल कंटेंट अगर आप पब्लिश करते हैं तो गूगल उसे लाजमी प्रायोरिटी देता है और उसको रैंक करता है। बाकी शुरू में मैंने जो आपको फैक्टर्स बताए उनको आपने लाजमी फॉलो करना है, और ये ज़रूरी नहीं है कि आप इन टूल्स को यूज़ करें, आप चाहें तो मैनुअल लिखें, चाहें तो आप लिख एआई से सकते हैं, बाद में उसको मैनुअली आप चेक करें और उसको ह्यूमनाइज कर सकते हैं। फिर चाहें तो आप दोनों काम ये एआई टूल्स को यूज़ करते हुए कर सकते हैं, यानी राइट भी एआई को यूज़ करते हुए करें, ह्यूमनाइज करें, देन एंड में आप उसकी मॉडिफिकेशन करें, उसको देखें कि भाई ये अब सारे फैक्टर्स के अंदर वो आ चुके हैं जो मैंने शुरू में आपको बताया, वो ईट वाला फॉर्मूला और वो सारा कुछ, यानी कंटेंट अब आपका बिल्कुल रेडी है, तभी आप उसे पब्लिश कर सकते हैं। आई नो थोड़ी वीडियो लंबी हो गई है, लेकिन मैंने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें देनी थी। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई है तो आपने लाइक ज़रूर करना है और कमेंट में मुझे बताएं कि किस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो देखना चाहते हैं मज़ीद। अगर आप अपनी वेबसाइट या ब्लॉग स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें। इसमें मैंने आपको बताया कैसे आप अपनी एक फ्री वेबसाइट क्लेम कर सकते हैं और हम आपको फ्रीली वेबसाइट सेटअप करके देंगे। ज़बरदस्त ऑफर है, अगर आप बिगनर हैं और आप अपनी वेबसाइट स्टार्ट करना चाहते हैं तो फ्री आप अपनी वेबसाइट क्लेम कर सकते हैं। इस वीडियो में मज़ीद डिटेल्स आपको मिल जाएगी, ये जाके देखें। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।